सो हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी लोग का हमारे यूट्यूब चैनल पे। जी हाँ फ्रेंड्स, आज मैं बात करने जा रहा हूँ कुछ हकीकत, कुछ ग्राउंड्स की बातों का, कुछ रियलिटी बातों पे कि वास्तव में हम पैसा पैसा चिल्लाते रहते हैं, पैसा की बातें करते रहते हैं, बहुत सारे करोड़पति अरबपति बनने का सपना देखते हैं हम, बट क्या हम कभी ये सोचते हैं कि पैसा एक्चुअली आता कहाँ से है, कहाँ से आता है, उसका रीज़न क्या होता है? क्या आप ये कभी सोचे हैं कि हम बड़े-बड़े पोस्ट पे तैनात हो जाते हैं, बड़े-बड़े नौकरी हासिल कर लेते हैं, बड़े-बड़े डिग्रियाँ हासिल कर लेते हैं, क्या उनसे पैसा आता है? साथियों, यदि कोई पढ़ाई लिखाई करके इतना बड़ा जो है मेहनत करके कोई मान लीजिए कोई डॉक्टर बन गया, कोई इंजीनियर बन गया, तो डॉक्टर बन गया तो क्या डॉक्टर बन जाने से पैसा आता है? नहीं, इलाज करने से पैसा आता है। डॉक्टर बनने के बाद भी हमें मेहनत करना पड़ता है डेली तौर पे, तब पैसा आता है। कोई इंजीनियर बन गया तो क्या इंजीनियर बन जाने से पैसा आता है? नहीं, इंजीनियर बनने के बाद हमें काम करना पड़ता है, ठीक है, जॉब करना पड़ता है, अपना जो भी वर्क है उसको करने से पैसा आता है। कोई टीचर बन गया मान लीजिए मेहनत करके, तो क्या टीचर बन जाने से पैसा आता है? नहीं, हमें पढ़ाना पड़ता है डेली, टाइम से स्कूल जाना पड़ता है, टाइम से पढ़ाना पड़ता है, या खुद को ही आप अपना मतलब पर्सनल ही सेल्फ ही यदि कहीं टीचिंग कर रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, बट फाइनली हमें वर्क तो करना पड़ता है ना, तभी इनकम आता है। यदि कोई मान लीजिए कोई बहुत बड़ा वकील हो, मान लीजिए, ठीक है, बहुत नामी वकील हो, बहुत पैसा कमाता हो, तो क्या वो सिर्फ वकील बन जाने से, वकील की डिग्री ले लेने से पैसा आता है? नहीं आता है ना। उसके लिए उस केस लड़ना पड़ता है, यानी कि काम करना पड़ता है, तभी जाके पैसा आता है। हम क्यों सोच लेते हैं, हम क्यों सोच लेते हैं कि अगर हम कहीं सिर्फ ज्वाइन कर लेते हैं, मैं एम एल एम की बात कर रहा हूँ, नेटवर्क मार्केटिंग की, तो नेटवर्क मार्केटिंग में बहुत सारे लोगों के अंदर भ्रम फैला हुआ है कि यहाँ पे यदि आप ज्वाइन कर लोगे तो करोड़पति बन जाओगे, अरबपति बन जाओगे। नहीं साथियों, कैसे बन सकते हैं? बन ही नहीं सकते हैं। ये कोई जो है जादू नहीं होता है, कोई मैजिक नहीं होता है। कहीं पे भी किसी भी फील्ड में आप जाओ, सिर्फ ज्वाइन कर लेने से, चाहे नौकरी हो चाहे कुछ भी हो, कितनी भी बड़ी नौकरी यदि आप पा जाते हैं, ज्वाइन कर लेते हैं, तो क्या ज्वाइन करने से आपको इनकम आता है? नहीं आता है साथियों। उसके लिए हमें अपना ड्यूटी करना पड़ता है दिन रात एक करके, तब पैसे आते हैं। ऐसे इतने आसानी से पैसे नहीं आते हैं जितने आसानी से आप लोग करोड़पति बनने का ख्वाब देख लेते हैं, ठीक है। हाँ, बट ऐसा भी है कि लाखों रुपए कमाना, करोड़ों रुपए कमाना कोई असंभव बात भी नहीं है।
आदमी कमा रहे हैं, अरबों अरबों रुपये एक दिन के कमा रहे हैं कमाने वाले, तो ये कोई असंभव बात नहीं है, ये संभव है, लोग कमा रहे हैं, ले रहे हैं, बट उसके पीछे उनकी सफलता का राज क्या है, इसको देखिए, आप समझिए। आप पैसे को मत देखिए, आप केवल पैसे को देखते हैं कि वो लाखों रुपये कमा रहा है, करोड़ों रुपये कमा रहा है, अरबों रुपये कमा रहा है, बट वो कैसे कमा रहा है, उसके पीछे उसकी सफलता का राज क्या है, आप इसको जानने की कोशिश कीजिए, तब आप लाइफ में आगे बढ़ेंगे, अन्यथा कभी भी आगे नहीं बढ़ सकते। तो साथियों, हकीकत यही है कि जो लोग भी आज करोड़पति हैं, अरबपति हैं, तो उन्होंने अपने बहुत बड़े प्लानिंग पे काम किया, अपना फ्यूचर का रोड मैप बनाया, काम किया, सब्र किया और बिना कुछ पाए भी उन्होंने कंटिन्यू अपने लक्ष्य पे चलते रहे, काम करते रहे। ऐसा नहीं है कि बस वो सो गए, सपने में सपना देखते रहे कि हाँ मैं करोड़पति बन जाऊंगा और वो करोड़पति बन गए सोए सोए। नहीं साथियों, दिन रात एक करना पड़ता है, नींद त्यागनी पड़ती है, भूख त्यागनी पड़ती है, अपना सुख चैन खोना पड़ता है, तब जाके कहीं एक टारगेट हासिल होता है, तब जाके आदमी एक बड़ा आदमी बनता है। करोड़पति, अरबपति, खरबपति तब जाके बनते हैं। क्या आप आज देख रहे हैं जो टाटा, बिरला, अडानी, अंबानी, क्या ये ऐसे ही एक दिन में रातों रात बन गए इतने बड़े आदमी? नहीं साथियों, ये भी हमारे और आप जैसे एक आम इंसान थे, एक आम नागरिक थे, लेकिन इनका आत्मविश्वास, कठिन परिश्रम इतना हाई लेवल का था जिसके वजह से ये लोग आज इस मुकाम पे हैं, इस ऊंचाइयों पे हैं। हम भी वहाँ पहुँच सकते हैं, बट हमारे अंदर कमी क्या है? हम सिर्फ सपना देखते हैं, हम सिर्फ सपना देखते हैं, वो भी बंद आंखों से। तो साथियों, बंद आंखों से सपना देखने से कोई फ़ायदा नहीं है। जब आपकी आंख खुलेगी तो सपना आपका वहीं का वहीं रह जाएगा। सपना देखिए, लेकिन खुली आंखों से देखिए, बंद आंखों से नहीं। खुली आंखों से देखने का मतलब है कि आप जो भी टारगेट ले रहे हैं, जो भी आप अचीवमेंट ले रहे हैं, जो भी आप सोच रहे हैं पाने की, आपको उस पर काम करना पड़ेगा, आपको उसका रोड मैप तैयार करना पड़ेगा, कैसे काम करना है। हो सकता है कि आपको स्टार्टिंग में बिना एक रुपये इनकम लिए भी काम आपको कंटिन्यू करते रहना पड़ेगा, क्योंकि ये कोई ज़रूरी नहीं है, ये कोई ज़रूरी नहीं है कि आप कोई काम स्टार्ट कर रहे हैं तो आपको स्टार्टिंग से ही पैसा मिलना शुरू हो जाए। नहीं, स्टार्टिंग में घर से लगाना पड़ता है, एक रुपया नहीं मिलता है। साथियों, एक नॉर्मल सी बात आप सोचिए, कोई आदमी लाखों करोड़ों रुपये लगा के कोई बिजनेस खोलता है तो क्या उसको बिजनेस खोलते पहले ही दिन लाखों रुपये आने, करोड़ों रुपये आने शुरू हो जाते हैं क्या? नहीं साथियों, एक छोटी सी दुकान का ले लो, छोटी सी दुकान जो लाख, दो लाख, दस लाख आदमी लगा के खोलता है, तो क्या उसमें पहले दिन से ही इनकम आना शुरू हो जाता है? नहीं। वो आदमी नित्य प्रतिदिन अपना टाइम से जाता है, टाइम से अपना दुकान खोलता है, बंद करता है, बिक्री हो या ना हो, कस्टमर आए या ना आए, वो टाइम से दुकान पे जाता रहता है, डेली टाइम से दुकान खोलता रहता है। धीरे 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 छः महीना लगता है, साल भर लगता है, दो साल लगता है, धीरे धीरे उसके कस्टमर बनते हैं, उसका जो है मार्केट में नाम फैलता है, क्योंकि वो उसका काम अच्छा यदि होता है, बढ़िया क्वालिटी का सामान देता है, रेट सही लगाता है, बहुत सारी चीज़ें हैं, डेली अपना दुकान को खोलता है, टाइमली टाइम से बंद करता है, तो ये सारी चीज़ों का धीरे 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 उसका नाम फैलता है, तब जाके एक दिन वो बड़ा जो है बिजनेसमैन बनता है। ऐसे नहीं है कि हाँ एक दिन में आदमी रातों रात बन जाता है करोड़पति, रातों रात जो है हो जाते हैं सारे काम। नहीं साथियों, तो आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है, आप जो भी सपना देख रहे हैं, जो भी टारगेट देख रहे हैं, आप उसके लिए अपना रोड मैप बनाएं और दिन प्रतिदिन उसके लिए काम करते रहें। ऐसा नहीं है कि आज मैंने काम किया, आज मुझे कुछ सफलता नहीं मिला, कल किया कुछ नहीं हासिल हुआ, परसों किया कुछ नहीं हासिल हुआ, तो तीसरे दिन से मैंने छोड़ दिया कि कोई फ़ायदा नहीं है। नहीं, ऐसे यदि आप करेंगे तो ज़िंदगी में कभी सफल नहीं होंगे, कभी आगे नहीं बढ़ेंगे। यदि वास्तव में आपको कुछ पाना है, अपनी लाइफ में कुछ अचीवमेंट करना है, तो आपको बिल्कुल अपने लक्ष्य पे, अपने एम पे कंटिन्यू चलते रहना पड़ेगा, निरंतर प्रयास करना पड़ेगा, निरंतर। साथियों, एक छोटा सा एग्जाम्पल आपको देने की कोशिश करूंगा। एक पत्थर के ऊपर यदि पानी की एक बूंद, जिसका कोई वजूद नहीं है, जिसका कोई वजन नहीं है, एक बूंद मात्र पानी का जो इतना निर्मल होता है, इतना हल्का होता है, वो एक बूंद भी यदि उस पत्थर के ऊपर कंटिन्यू टपकता रहता है, टपकता रहता है, टपकता रहता है, तो आप देख पाते हैं कि कुछ दिनों बाद वो एक बूंद जिसका कोई वजूद नहीं है, उसके कंटिन्यू निरंतर एक जगह टपकने से, एक जगह टपकने से उस पत्थर में भी होल हो जाता है।
तो ये पावर होती है निरंतरता की, कंटिन्यूटी की। तो साथियों, हम क्यों भूल जाते हैं कि हम एक दिन में करोड़पति बन जाएंगे, एक दिन में अरबपति बन जाएंगे? ऐसा पॉसिबल नहीं है। तो मैं आप लोगों को इस ऑडियो के माध्यम से, इस वीडियो के माध्यम से समझाना चाहता हूँ, रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि आप लोग सपने तो बड़े-बड़े देखते हैं, बहुत अच्छी बात है, सपने देखना चाहिए। जो सपने देखेगा नहीं वो पूरा कहाँ से करेगा। सपने देखना बहुत अच्छी बात है, बस सपने देखिए लेकिन खुली आंखों से देखिए। मतलब कि जो सपने देख रहे हैं उस सपने को पूरा करने के लिए दिन रात एक कर दीजिए, तब जाके सपने पूरा होंगे और हंड्रेड परसेंट पूरा होंगे। ये कोई असंभव चीज़ नहीं है। जिसने सपना देखा है और उस पर निरंतर प्रयास किया है वो पूरा भी किया है, तो आपके भी पूरा होंगे। बट साथियों, केवल सपना देखने से कुछ नहीं होता है, उसके लिए हमें करना पड़ता है, दिन रात एक करके परिश्रम करना पड़ता है। तो आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप भी जो सपना देख रहे हैं हंड्रेड परसेंट पूरा होगा। बस कोशिश है आपके अंदर यकीन की, जुनून की, आत्मविश्वास की, हिम्मत की, साहस की। तो आज से साथियों आप अपने टारगेट पे लग जाइए, अपने एम पर, अपने लक्ष्य को अचीव करने में लग जाइए, निरंतर कंटिन्यू प्रयास कीजिए, एक न एक दिन आप जरूर सफल होंगे। Thank you, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी लोगों का। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर करें, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।